नमस्कार दोस्तों, मैं करण सिंह एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं आपके अपने channel PLASTOTECH the world of plastics में। तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है MOLD SAFETY के बारे में। आज हम आपको बताएंगे कि MOLD SAFETY क्या है, MOLD SAFETY कैसे मोल्ड पे देते हैं, मतलब मशीन पे कैसे हम MOLD SAFETY की सेटिंग रखते हैं और MOLD SAFETY का मतलब क्या होता है। टॉपिक शुरू करने के पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और, और या तो हमारी वीडियो देखते हैं और आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब वाले लाल बटन को दबा दीजिए, या, या तो आप वीडियो के लास्ट में हमारा लोगो आएगा उसको भी टच कर लीजिएगा, वहां पे, वहां से भी आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। And please don't forget to press the bell icon, bell की घंटी को जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि बेल की घंटी को आप दबाओगे तो हम कोई भी वीडियो डालेंगे तो आप तक वो एज अ नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी। वो सिर्फ एक नोटिफिकेशन नहीं, वो हमारे लिए मोटिवेशन होता है कि आप हमारी वीडियोस देखते हो तो हमें मोटिवेशन मिलता है और हम बेहतर से बेहतर वीडियो बना सकें और आपको सिखा सकें। मेरा सिर्फ एक, एक ही उद्देश्य है कि आप लोग सीख सकें अच्छे से, जो नए बच्चे हैं या पुराने जिन लोगों को वो टॉपिक्स नहीं आते, मेरा सिर्फ और सिर्फ यही एम है कि आप वो सारी चीज़ें सीख सकें। तो दोस्तों बढ़ते हैं MOLD SAFETY की तरफ और जानते हैं MOLD SAFETY में क्या-क्या चीज़ें हैं। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं MOLD SAFETY क्या होता है। पहला सवाल, what is mould safety? Mould safety जो शब्द है ये दो शब्दों में बना हुआ है, मोल्ड प्लस सेफ्टी। कहने का मतलब कि मोल्ड की सेफ्टी से रिलेटेड कोई भी चीज़ है। तो हम आपको सिखाएंगे, पहले तो आप जान लीजिए कि क्या होता है ये MOLD SAFETY। आपको मैं एक एग्जांपल के तौर पे पूरा समझाऊंगा कि कहां पे कैसे सेट करते हैं। तो आपको मैं ये मार्कर से समझाने की कोशिश करता हूं, आप ध्यान से समझिएगा। ये सेक्शन आपका कैविटी सेक्शन है जो कि बैरल के साइड अटैच होगा, ये कोर है। आप मान लीजिए कि ये मोल्ड के दो हाफ्स हैं, core and cavity, simple concept. तो आपका जो ये सेक्शन है, जो इसकी, अ, ये मूविंग प्लेटें जो होगी इसकी, ये टॉगल या रैम से अटैच है, ठीक है। अभी आपका क्या हुआ कि मोल्ड आपने क्लैंप कर दिया, मतलब कि मोल्ड को हमने लोड किया, क्लैंप कर दिया। अब हमें MOLD SAFETY देनी इस पर, तो हम MOLD SAFETY कैसे देंगे? तो बहुत ही सिंपल है, ध्यान दीजिएगा। क्या हो रहा है, जैसे मोल्ड हमने हमारा पूरा ओपन कर दिया, हमने मान के चलिए कि मोल्ड की ओपनिंग पूरी थी 450 mm की, तो 450 mm मैक्सिमम हम वहां पे ले गए। सेटिंग मोड पे आप करिए, बिल्कुल इजी होता। फिर आप मोल्ड को क्लोज कर दिए, मतलब मोल्ड को जब हम क्लोजिंग पे लेके आएंगे तो मोल्ड, ध्यान दीजिएगा, मोल्ड जब यहाँ पे आके रुक जाए, मतलब मोल्ड जब बंद होने वाला हो उसके थोड़ा सा पहले ही हमने मोल्ड को रोक दिया। अब हम क्या करेंगे, मोल्ड की पोजीशन मशीन पे देखेंगे। मशीन पे पो-, मोल्ड की पोजीशन देखी, एग्जांपल के तौर पे बता रहा हूं, जैसे आपने देखा 60 mm, मतलब कि अब हमारा मोल्ड इतना 60 mm पे रह गया है बंद होने का। तो क्या होगा, हम जाएंगे वहाँ पे सेटिंग पे, जो अपनी पोजीशनिंग होगी लास्ट पोजीशनिंग, उसको हम 60 एम एम पे सेट कर देंगे। 60 पे हमने सेट किया और जो आपका प्रेशर और स्पीड होगी वो बिल्कुल कम कर देंगे कंपैरिजन टू अदर जो पहले मोल्ड आ रहा था। तो इस स्टेज पे हम क्या करेंगे, प्रेशर और स्पीड कम कर देंगे। तो यहाँ से जब मोल्ड जाएगा तो बहुत ही स्लोली जाएगा, आराम से मोल्ड बंद हो जाएगा। तो मोल्ड इससे हमारा प्रोटेक्टेड रहेगा, डैमेज नहीं होगा। तो बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है, आपको ध्यान रखना है ये चीज़ को। MOLD SAFETY बहुत इंपॉर्टेंट होती है मोल्ड प्रोटेक्शन के लिए, या कोई भी एक्सीडेंटल ना हो, पता चला कि आपने, आपने MOLD SAFETY नहीं दी या स्पीड में ही चला रहे हो मोल्ड, तो आके वो मोल्ड को डैमेज कर देगा, जिससे आपका मोल्ड भी डैमेज होगा, साथ साथ कभी कभार मशीन भी डैमेज हो सकती है या उसका टॉगल सिस्टम भी डैमेज हो सकता है या रैम सिस्टम जो जिससे भी आप क्लैम्प करा रहे हो। तो आपको इस चीज़ को ध्यान रखना है। आइए अब हम आपको ले चलते हैं थोड़ा सा वीडियो की तरफ। हम, हमने मशीन पे कुछ बनाने की कोशिश की आप लोगों के लिए, तो चलते हैं वहाँ पे, थोड़ा बहुत वहाँ से सीखते हैं। तो दोस्तों बढ़ते हैं आपने वीडियो की तरफ।
तो दोस्तों चलिए सीखना शुरू करते हैं हम MOLD SAFETY। तो यहाँ पर आप देख रहे हो ये जो है हाई टेन मशीन की एच एम आई है, उस पर हम सीखेंगे। सबसे पहले आप देखिए मोल्ड का पेज खुला है, आपको फोकस पोजीशन पे होना चाहिए, पोजीशन से ही हम MOLD SAFETY को सेट करते हैं। यहाँ पर देखिए एक दो तीन और लो प्रेशर हाई प्रेशर करके लिखा है। तो हमें जो है एक से दो, दो से तीन, तीन से लो प्रेशर और लो प्रेशर से हाई प्रेशर की पोजीशन यहाँ पे सेट होती है। तो हमें जो आप देखें थर्ड स्टेज से लेकर लो प्रेशर के बीच में सेट करना और राइट साइड जो भी आपका स्टेटस बार है इसमें आपको clamp position C L M P position जो लिखा रहता है उस पर फोकस करना है। तो यहाँ पे देखिए जो थर्ड से लेकर लो प्रेशर तक है और यहाँ पे क्लैम्प पोजीशन आपका है, ये बताएगा मोल्ड कितना आगे गया कितना पीछे है, तो ये पोजीशन आपको पता चलती है। तो इस प्रकार आप इसको आसानी के साथ सेट कर सकते हो। अभी क्या करते हैं, अभी देखिए आप मोल्ड पूरा ओपन है, मोल्ड खुला हुआ है पूरी तरह से। अब इसको जो है हम बंद करने की कोशिश करेंगे। अभी तो पोजीशन जो है वो कम होगी, जब मोल्ड पूरा खुला होता है तो उसकी पोजीशन ज़्यादा होती। तो अभी मोल्ड को क्लोज़ करते हैं। यहाँ पर लाके मैं रोका तो यहाँ पर आप राइट साइड देखोगे 82.1 mm का पोजीशन शो हो रहा है क्लैम्प पोजीशन CLMP position पे। तो अब जो थर्ड प्रेशर, थर्ड स्टेज से लो प्रेशर की जो स्टेज है वहाँ पे हम 82.1 से थोड़ा कम रखने की कोशिश करते हैं। चलिए हम जो यहाँ पे 80 mm सेट करते हैं, तब इसका रिजल्ट देखते हैं। तो हमने यहाँ पे 80 सेट किया। तो अब 80 mm पे किस तरीके से आपका मोल्ड रिस्पांस कर रहा है या उसमें जो है कुछ और आ, आगे पीछे होने की गुंजाइश है तो आपको पता चल जाएगा। ये देखिए अभी क्या आपने देखा कि मोल्ड काफ़ी पहले से ही स्लो हो जा रहा है, इतना स्लो होने की आवश्यकता वहाँ से नहीं थी, ये देख सकते हैं आप। तो हम इसको थोड़ा और आगे लाके इस पोजीशन पर, जो पोजीशन अभी है यहाँ पे देखेंगे कितना है। तो यहाँ पे दिख रहा है हमें 66.2 है, मतलब छाछठ पॉइंट तीन है। तो इस पर हमने क्या किया, 66 सेट कर दिया। यहाँ पे आप देखिए 66 सेट कर दिया। तो अब जब 66 सेट हो गया यहाँ पे, तो उस हिसाब से आपका पोजीशन सेट हो गया। मोल्ड जो है स्मूथली मूव करेगा।
आपके जो गाइड पिन और गा-, गाइड बुश हैं उसमें जो है आराम से जो है इसकी मैचिंग हो जाएगी, ये देख सकते हैं आप इस जगह से। और इसके साथ इसका मूवमेंट भी, अ, जो है हमने सही जगह पे सेट किया ताकि जो है आपका साइकिल टाइम बच सके। बहुत पहले से स्लो हो जाएगा तो साइकिल टाइम पे इफेक्ट डालेगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप MOLD SAFETY को सेट कर सकते हैं। और भी चीज़ें जानने के लिए और इंजेक्शन मोल्डिंग सीखने के लिए, इंजेक्शन मोल्डिंग डिटेल में जानने के लिए, उसके लिए दोस्तों आप लोगों को जो है हमारे कोर्सेज से जुड़ना होगा, हमसे ट्रेनिंग लेनी होगी, one to one personal training, जैसी भी ट्रेनिंग आप चाहते हो हर प्रकार की आपको ट्रेनिंग मिलेगी। ट्रेनिंग के लिए आपकी स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर आ रहा है हमारा, व्हाट्सएप पे मैसेज कर दीजिए ताकि फ़ीस वगैरह जान के जुड़ जाइए, क्योंकि करियर आपका है दोस्तों। यहाँ पे एक एक सेटिंग सीखोगे तो ऑटोमेटिक जो है क्या होगा कि आपकी नॉलेज बूस्टअप होगी और आप कुछ अच्छा कर पाओगे अपनी फील्ड पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हर एक चीज़ जो है जानना ज़रूरी होता है कि कौन सी स्टेज में क्या सेट करना है, क्या प्रेशर सेट करना है, खासकर मोल्ड से रिलेटेड, क्योंकि जब आप जॉब वगैरह पे जाते हो ना तो वहाँ पे यही दिक्कत आती है। सबसे ज़्यादा दिक्कत इसी चीज़ की होती है कि जब आप चीज़ें सेट नहीं कर पाते हो तो मन मुताबिक जॉब नहीं मिल पाती है, मन मुताबिक सैलरी नहीं मिलती है और आप डिमोटिवेट हार के जो है हफ्ते दस दिन में कंपनियां छोड़ के भागने लगते हो। लंबी रेस का घोड़ा बनना है दोस्तों तो सीखना पड़ेगा आपको, जम के सीखिए, क्योंकि सिखाने के लिए हम बैठे हुए हैं। और अगर आज भी आप नहीं सीख पाओगे तो आप ही लोगों का नुकसान होगा। बार-बार कह कह के मैं ये थक गया हूँ। तो मिलता हूँ, उम्मीद करता हूँ आप लोग मैसेजेस करेंगे। धन्यवाद।